दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक बहुत ही आसान और मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम दो कच्चे आलू और गूथे हुए आटे से बनाएँगे। ये इतने यूनिक, टेस्टी व कुरकुरे होते हैं ना कि जो भी खाएगा आपसे एक बार इसकी रेसिपी ज़रूर पूछेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू ली है। इनको छीलने के बाद पानी में डाल दिया है, जिससे कि ये काले ना पड़े। तो चलिए इनको हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने छोटे छेद वाले कद्दूकस का इस्तेमाल किया है। मीडियम वाले जाली से भी आलूओं को आप कद्दूकस करके ले सकते हैं। दोनों आलूओं को मैंने कस ली है। अब एक इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे, इसे भी हम आलूओं के साथ कद्दूकस कर लेंगे। लहसुन खाते हो तो उसे भी ग्रेट कर लीजिएगा। दो बारीक कटी हुई इसमें हरी मिर्च डालेंगे। आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग। कलर के लिए मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी ली है, ये डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक। एक प्याज को मैंने लंबाई में काटकर लच्छों को अलग कर लिया है। प्याज खाते हो तो ज़रूर डालिएगा, अन्यथा इसे स्किप कर दीजिएगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप बेसन। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इनका एक घोल तैयार कर लेंगे। इस घोल को हमें ना तो ज़्यादा पतला रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। जैसे हम पकौड़े के लिए घोल बनाते हैं ना, उसी तरह का हमें ये बैटर बनाकर तैयार करना है। देखिए इस तरह से। तो चलिए अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर गूथा हुआ आटा लिया है। ये वही आटा है जो सुबह या शाम रोटियाँ बनाने के बाद बच जाती हैं। आप चाहें तो इसकी जगह फ्रेश आटा गूंथ कर भी ले सकते हैं। सुबह का बचा हुआ आटा है तो इसे हम एक बार अच्छे से मसल लेंगे और इसे चिकना करके एक बड़ी लोई बना लेंगे। इस लोई को सूखे आटे में लपेट लेंगे और इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। इस रोटी को ना तो ज़्यादा हमें पतला रखना है और ना ही ज़्यादा मोटा। जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, उससे थोड़ा सा मोटा बेलना है। देखिए इस तरह से। अब एक छोटी गिलास या कटोरी ले लीजिए, इससे इसकी छोटी-छोटी पूड़ियाँ कट कर लीजिए। इस तरह से नाश्ता हमारा एक बराबर बनेगा और जल्दी बन जाएगा। किनारे के आटे को हटा देंगे और इनकी भी इस तरह से पूड़ियाँ बेलकर ले लेंगे। अब इन पूड़ियों को एक प्लेट में रख लेंगे और इनको सेक लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस पर तवा रखी है, इसके ऊपर हम ये पूड़ियाँ रखेंगे।
और गैस का फ्लेम मीडियम करके इनको सेक लेंगे। जब ये एक तरफ से सिक जाए तो इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी जब ये थोड़े सिक जाएं तो इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे। और पलटने के बाद इनको पलटे से थोड़ा दबा दीजिएगा, जिससे कि ये अच्छे से फूल जाएं। और देखिए इस तरह से ये छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं, बहुत जल्दी सिक जाती हैं। तो इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक पूड़ी लेंगे, इसे आलू बेसन के घोल में डालेंगे और इसे अच्छे से डिप कर लेंगे। और डिप करने के बाद इसे चम्मच या फोर्क की हेल्प से और इनको गरम तेल में डालते जाएंगे।
निकालेंगे।
पैन में मैंने पहले से तेल गरम होने के लिए रख दी थी। तेल गरम हो गया है तो इसमें हम ये एक एक करके डालते जाएंगे जितना कि पैन में आ जाए। और इनको मीडियम आंच पर गोल्डन होने तक सेक लेंगे। और जब ये एक तरफ से गोल्डन हो जाए तो इनको दूसरी तरफ पलट लीजिएगा और दूसरी तरफ से भी गोल्डन होने तक फ्राई कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं पूड़ियाँ सेकते समय अच्छे से फूल गई थी, तो नाश्ता भी हमारा फूला फूला बना है। और देखिए दूसरे तरफ से भी इनका कलर सुनहरा हो गया है और ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं, तो इनको हम निकालेंगे। और देखिए ये बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं हुए हैं और ये एकदम कुरकुरे व चटपटे बने हैं और गुब्बारे जैसे फूले फूले। इनको देखकर कोई बता ही ये गूथे हुए आटे से बने हैं। ये इतने क्रंची व टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों यदि आपको गूथे हुए आटे से कुछ स्पेशल बनाना हो तो एक बार इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई इनोवेटिव रेसिपी के साथ। धन्यवाद।